हेलो विद्यार्थियों, Lv classes के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक के इस लेक्चर में अब आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे कुलाम का नियम। ये जो टॉपिक है ये बोर्ड पेपर के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो है अक्सर रिपीट होता रहता है, इसलिए आप लोग इसे जो है बहुत ही ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपके पास दो आवेश दिए गए हैं, यहाँ पर एक आवेश दिया गया है, इसको हम लोग मान लेते हैं Q1, और इसके अलावा एक दूसरा आवेश आपको दिया गया है Q2, यानी कि आपको दो बिंदु आवेश दिए गए हैं, एक Q1 और दूसरा Q2। इसके अलावा हम लोग मान लेते हैं इन दोनों आवेशों के बीच की जो दूरी है वो कितनी है, यहाँ पर R है, ये आपको मान लेना है। इसके अलावा आपको बताया गया है पहले से कि जब आवेश समान प्रकृति के होते हैं, जैसे कि मान लीजिए, ध्यान दीजिए, ये आवेश अगर प्लस है और दूसरा आवेश है प्लस Q2, तो इन दोनों की प्रकृति जो है समान है। या फिर मान लीजिए एक माइनस क्यू वन है, दूसरा भी यहाँ पर क्या है, माइनस क्यू टू है। तो जब इस तरह के आवेश होते हैं और इनकी प्रकृति समान होती है तो इनके बीच क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। ये आपको बताया गया है, इनके बीच जो है प्रतिकर्षण होता है। और जब एक आवेश प्लस में हो और इसके अलावा दूसरा आवेश जो है वो माइनस में हो, तो इनके बीच क्या होता है, इनके बीच होता है आकर्षण। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए, जब विपरीत प्रकृति के आवेश होते हैं तो वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, और जब वो समान प्रकृति के आवेश होते हैं तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। इसका मतलब ये है कि इन दोनों आवेशों के बीच जो है एक बल कार्य करता है। यहाँ पर जो बल कार्य करता है उसे हम लोग बोलते हैं वैद्युत बल। याद रखिएगा, इस बल की प्रकृति जो है प्रतिकर्षणात्मक भी हो सकती है और आकर्षणात्मक भी हो सकती है। यानी कि जब दोनों आवेश विपरीत प्रकृति के होंगे तो इनके बीच जो बल कार्य करेगा वो आकर्षण बल होगा। और अगर यहाँ पर दोनों आवेशों की प्रकृति समान है, यानी कि दोनों प्लस प्लस हैं या फिर दोनों माइनस माइनस हैं, तो इनके बीच जो बल कार्य करेगा वो कैसा होगा, प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा। तो इसका मतलब आप बता सकते हैं कि दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच जो है हमेशा क्या कार्य करता है, एक बल कार्य करता है। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। और इनके बीच में जो बल कार्य करेगा वो बल जो है इन दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है। ध्यान दीजिए, आप मान लीजिए, ध्यान दीजिए, जैसे कि हम लोग मान लेते हैं यहाँ पर कि माना दो बिंदु आवेश, दो बिंदु आवेश Q1 व Q2 एक दूसरे से, एक दूसरे से R दूरी पर स्थित हैं।
तो आरोपित बल, आरोपित बल, यहाँ पर ये मान लिया गया कि ये दोनों आवेश जो है यानी कि Q1 और Q2 एक दूसरे से जो है आर दूरी पर स्थित हैं, तो इनके बीच जो बल आरोपित होगा, अब उस बल को आपको समझना है। बल को हम लोग लिखते हैं F से, यानी कि आप बता सकते हैं F proportional to Q1 into Q2। यही पॉइंट अब आपको समझने हैं, यानी कि इन दोनों आवेशों के बीच जो बल कार्य करेगा वो बल जो है इन दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल, क्योंकि ध्यान दीजिए यहाँ पर इनटू में लिखा गया है, तो इन दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होगा। इसके अलावा बता सकते हैं ये बल जो है यहाँ पर जो है इन दोनों आवेशों के बीच की जो दूरी है इस दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब बटे में आ गया है, वर्ग का मतलब स्क्वायर लग गया है। तो ये जो बल कार्य करेगा उससे आप जो है इन दो बिंदुओं के द्वारा यहाँ पर परिभाषित करेंगे, यानी कि आप बता सकते हैं यहाँ पर कि जो बल कार्य कर रहा है ये दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार से आप यहाँ पर जो है इस नियम को लिख सकते हैं। तो अब ध्यान दीजिए इसकी सहायता से आप नियम कैसे लिखेंगे। आप बताएंगे यहाँ पर कि किन्हीं दो, ध्यान दीजिए ये स्थिर बिंदु आवेश यानी कि गति नहीं कर रहे थे, पहले ही आपको बताया गया था यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो है जो आवेश होंगे वो स्थिर होंगे, तो ये दोनों आवेश जो है वो स्थिर हैं। तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि किन्हीं दो, किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच, स्थिर बिंदु आवेशों के बीच, बिंदु आवेशों के बीच आरोपित आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल, क्योंकि आपको बताया गया ये आकर्षण बल भी हो सकता है और प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है, तो वही आप यहां पर लिखेंगे आरोपित आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल अथवा प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों, दोनों आवेशों यानी कि जो ये आवेश दिए गए थे इन्हीं के बारे में बताया जा रहा है, दोनों आवेशों की मात्राओं, आवेशों की मात्राओं के गुणनफल, के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी, उनके बीच की दूरी के वर्ग के, व्युत्क्रमानुपाती के व्युत्क्रमानुपाती होता है और इस बल की दिशा, इस बल की दिशा दोनों आवेशों आवेशों को मिलाने वाली रेखा को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होता है, अनुदिश होता है। अब ध्यान दीजिए इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ये जो बताया गया है अनुदिश, अनुदिश का मतलब ध्यान दीजिए यहाँ पर बताया गया था दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा, ध्यान दीजिए मिलाने वाली रेखा ये है, इस रेखा के अनुदिश यानी कि जो बल कार्य करेगा वो इसी दिशा में कार्य करेगा, इस प्रकार से, ये आप लोग याद रखिएगा। ध्यान दीजिए यहाँ पर जो आवेश दिए गए हैं ये भी Q1 और Q2 दोनों धनात्मक हैं, इसलिए यहाँ पर प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा इस प्रकार से, और इस बल की जो दिशा होगी वो इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश यानी कि इसी दिशा में कार्य करेगा जो बल कार्य करेगा। अगर आकर्षण बल कार्य करेगा तो वो इस तरह कार्य करेगा, अगर प्रतिकर्षण कार्य करेगा तो वो इस तरह कार्य करेगा, यानी कि जिस दिशा में ध्यान दीजिए इनको मिलाने वाली रेखा जो दी गई है इसी दिशा में कार्य करेगा। इसलिए बताया गया था यहाँ पर कि आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होता है। तो आप लोग याद रखिएगा इसमें बताया गया कि किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों यानी कि Q1 Q2 के बीच आरोपित आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल, यानी कि याद रखिएगा इन दोनों के बीच लगने वाला आकर्षण बल भी हो सकता है और प्रतिकर्षण बल भी हो सकता है। तो ये बल जो है दोनों आवेशों की मात्राओं यानी कि Q1 और Q2 के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, यानी कि इन दोनों के गुणनफल के जो है यहाँ पर अनुक्रमानुपाती यानी कि समानुपाती होता है। इसका मतलब है कि बल जो है वो इन दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल पर निर्भर कर रहा है। अगर इन दोनों का गुणनफल बढ़ा देंगे तो आरोपित बल बढ़ जाएगा, अगर इन दोनों का गुणनफल आप कम कर देंगे तो बल कम हो जाएगा। इसका मतलब बल जो है वो इन आवेशों की मात्राओं के गुणनफल पर निर्भर है, यानी कि उसी पर आश्रित है। अगर आवेशों का गुणनफल आप बढ़ाएंगे तो बल बढ़ेगा, अगर आवेशों का गुणनफल आप घटा देंगे तो बल घट जाएगा। इसका मतलब ये है। इसके अलावा ध्यान दीजिए इसमें बताया गया तथा उनके बीच की दूरी यानी कि आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ध्यान दीजिए यहां पर तो अनुक्रमानुपाती था, लेकिन यहां पर क्या है, व्युत्क्रमानुपाती। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब यह है जब आप यहां पर दूरी बढ़ाएंगे, यानी कि जैसे जैसे आप दूरी बढ़ाएंगे बल का मान कम होता जाएगा और जब आप दूरी कम करेंगे तो बल का मान बढ़ता जाएगा। जैसे कि आपको इसमें क्या बताया गया, जब आप आवेशों का गुणनफल बढ़ाएंगे तो बल बढ़ेगा, लेकिन इसमें क्या होगा, जब आप दूरी बढ़ाएंगे तो बल जो होगा वो कम हो जाएगा, क्योंकि आपको बताया गया है ये जो है व्युत्क्रमानुपाती होता है। और इसके अलावा इस बल की दिशा जो है वो आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होती है, ये आपको पहले ही बता दिया गया है, अनुदिश होती है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, इसको आप मान लीजिए समीकरण एक और इसको मान लीजिए समीकरण दो। अब इन दोनों को हम लोग संयुक्त करेंगे, तो यहाँ पर आप लिखिए समीकरण एक व दो को संयुक्त करने पर। अब यहाँ पर आपको याद रखना है, यहाँ पर जोड़ना नहीं है, आपको संयुक्त करना है। संयुक्त का मतलब इसे मिला के लिख देना है। इधर एफ दिए गए तो यहाँ पर हो जाएगा एफ प्रपोर्शनल टू, यहाँ पर ध्यान दीजिए इसे आप लिखेंगे Q one into Q two बट्टे में हो जाएगा यहाँ पर आर स्क्वायर. इस प्रकार से इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए, जब यहाँ से आप ये समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो ये हो जाएगा एफ बराबर यहाँ पर लग जाएगा स्मॉल के इंटू में हो जाएगा क्यू वन क्यू टू बटे में हो जाएगा आर स्क्वायर. इस प्रकार से इतना आएगा। यहाँ पर आप बता सकते हैं कि जहाँ के एक समानुपाती नियतांक है, एक समानुपाती नियतांक है, नियतांक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा इसमें आपको कुछ कंडीशंस याद रखनी है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये आवेश रखे गए हैं, अगर इन दोनों आवेशों के बीच का माध्यम वायु या निर्वात हो, यानी कि ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि यदि दोनों बिंदु आवेश, दोनों बिंदु आवेश निर्वात अथवा वायु, अथवा वायु में स्थित हों तो, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर बताया गया कि यदि दोनों बिंदु आवेश जो है ये निर्वात अथवा वायु में स्थित हैं, यानी कि जो आपको ये बिंदु आवेश दिए गए थे ये वायु अथवा निर्वात में स्थित हैं, तो वहां पर आप लोग याद रखिएगा जो ये के था, यानी कि जो आपका समानुपाती नियतांक था, इसका मान होता है one upon four pi epsilon naught. ये आप लोग याद रखिएगा कि अगर दोनों बिंदु आवेश जो है निर्वात अथवा वायु में स्थित हैं, तब वहां पर जो के होगा, यानी कि जो आपका समानुपाती नियतांक होगा, उसका मान होता है one upon four pi epsilon naught. ये आप लोग याद रखिएगा। यानी कि अगर इसकी जगह पे आप ये वाला मान रख दें तो ये सूत्र ध्यान दीजिए कैसा हो जाएगा, सूत्र हो जाएगा एफ बराबर, इसकी जगह पे आप ये लिखेंगे तो यहाँ पर आएगा one upon four pi एप्सिलॉन नॉट इतना हो जाएगा, इंटू इसके अलावा हो जाएगा क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा। ध्यान दीजिए, इसको हम लोग मान लेते हैं यहाँ पर समीकरण नंबर तीन, क्योंकि दो तक आप लिख चुके थे, इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर तीन। बाकी ये यहाँ पर जो है इन दोनों आवेशों के बीच आरोपित होने वाला स्थिर वैद्युत बल हो जाएगा। इससे जो है आप यहाँ पर बल ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन आपको कंडीशन याद रखनी है कि दोनों आवेश जो है कहाँ पर स्थित होंगे, निर्वात अथवा वायु में स्थित होंगे। अगर यहाँ पर इसके अलावा कोई अन्य माध्यम हुआ तो वहां पर जो है आप इस सूत्र का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे आपको यहाँ पर बताऊंगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, जो भी आपको बताया गया था वायु या निर्वात के लिए जो है के बराबर one upon four pi epsilon naught, इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। इसका जो मान होता है वो होता है नौ गुणे दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, ये मान होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, यानी कि one upon four pi epsilon naught की जगह पे डायरेक्ट आप इसका प्रयोग कर सकते हैं न्यूमेरिकल में। ध्यान दीजिए, यानी कि ये सूत्र ऐसा हो जाएगा, एफ बराबर इसकी जगह पर आप ये लिख सकते हैं, यानी कि नौ गुणे दस की घात नौ इतना हो जाएगा। इसके अलावा क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, तो ये सूत्र जो है इस प्रकार से इतना आ जाएगा। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा, जो भी आपको बताया गया था, जैसे कि मान लीजिए एक आवेश था क्यू वन, दूसरा आवेश था क्यू टू, इनके बीच की दूरी क्या थी, आर. आपको बताया गया कि ये दोनों आवेश जो है कहाँ पर स्थित थे, वायु या निर्वात में। लेकिन मान लीजिए ये वायु और निर्वात के अलावा किसी अन्य स्थान पर स्थित हों, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखेंगे कि यदि दोनों आवेश, दोनों आवेश निर्वात अथवा वायु के स्थान पर, के स्थान पर किसी कुचालक माध्यम, कुचालक माध्यम जैसे कि आप बता सकते हैं इसमें मोम, इसके अलावा कागज, ये सभी जो होते हैं आपके कुचालक माध्यम होते हैं इत्यादि में स्थित हों, स्थित हों तो आरोपित बल, आरोपित वैद्युत बल। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें बताया गया कि यदि दोनों आवेश जो है वो निर्वात अथवा वायु के स्थान पर जो है किसी कुचालक माध्यम जैसे मोम, कागज, कुछ भी हो सकता है में स्थित हो, तो वहाँ पर जो आरोपित बल होगा उसके लिए ध्यान दीजिए फिर हम लोग सूत्र ये प्रयोग करेंगे, यानी कि F बराबर जो भी आपको ये बताया गया था one upon four pi epsilon naught. अब इसके साथ यहाँ पर लग जाएगा कैपिटल के, इसके अलावा इंटू में हो जाएगा क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, इतना हो जाएगा। आप बता सकते हैं यहाँ पर कि जहाँ के माध्यम का परावैद्युतांक, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा जो पहले लिखा गया था वो स्मॉल के था, ये यहाँ पर कैपिटल के है, इसे हम लोग बोलते हैं माध्यम का परावैद्युतांक, माध्यम का परावैद्युतांक। तो ये होता है आपका माध्यम का परावैद्युतांक। इसको हम लोग मान लेते हैं समीकरण नंबर चार। अब इसके बाद ध्यान दीजिए समीकरण तीन व चार से, तो अब समीकरण तीन और चार ध्यान दीजिए, तीन आपका ये है, चार आपका ये है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जब माध्यम बदल गया तो जो बल है इसे हम लोग यहाँ पर एफ एम से प्रदर्शित करेंगे ताकि आपको यहाँ पर अंतर समझ में आ जाए। ये यहाँ पर बल जब होगा जब यहाँ पर दोनों आवेश कहाँ पर स्थित होंगे, वायु या निर्वात में। एफ एम तब होगा जब इनके बीच का कोई कुचालक माध्यम होगा, यानी कि जब माध्यम बदल जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा गया समीकरण तीन व चार से, तो अगर ध्यान दीजिए यहाँ पर समीकरण तीन को हम लोग समीकरण चार से भाग कर दें मान लीजिए, तो ध्यान दीजिए पर बाईं तरफ क्या है एफ, यहाँ पर बाईं तरफ क्या है एफ एम, तो ये बटे में आ जाएगा बराबर। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर भाग करेंगे तो one upon four pi epsilon naught से one upon four pi epsilon naught पूरा कट जाएगा, इससे जो है यहाँ पर ये भी कट जाएगा, यहाँ पर वन बट्टे के है ये पलट के ऊपर आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर ये कितना आ जाएगा के आ जाएगा। यानी कि अगर यहाँ से हम लोग एफ ज्ञात करें तो ये इधर गुणे में आ जाएगा, यानी कि के इंटू यहाँ पर हो जाएगा एफ एम, इस प्रकार से इतना हो जाएगा। यहाँ पर के जो है ये माध्यम का परावैद्युतांक है। तो यहाँ पर अगर आपसे परावैद्युतांक की परिभाषा पूछी जाए तो आप इस सूत्र का प्रयोग करके बता सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए जो ये सूत्र लिखा गया है के बराबर एफ बटे में है एफ एम। एफ का मतलब यहाँ पर ये जो है वो बल होगा जब दोनों आवेशों के बीच जो है यहाँ पर माध्यम वायु या निर्वात होगा। ये बल तब आरोपित होगा जब दोनों आवेशों के बीच का माध्यम जो है वायु या निर्वात के अतिरिक्त कोई अन्य कुचालक माध्यम होगा, तब वहां पर आरोपित होगा। तो इसके द्वारा जो है आप यहाँ पर परावैद्युतांक को भी परिभाषित कर सकते हैं, यानी कि ये यहाँ पर जो है आप बता सकते हैं कि दो बिंदु आवेशों के बीच का माध्यम वायु या निर्वात है तो आरोपित बल, और इसके अलावा यदि दोनों आवेशों के बीच का माध्यम कोई कुचालक पदार्थ है तो आरोपित बल, इन दोनों का जो अनुपात होगा वो यहाँ पर माध्यम के परावैद्युतांक के बराबर हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, जो यहाँ पर आपको सूत्र बताया गया है इसमें एक और भी पॉइंट है, यहाँ पर ये आया है एप्सिलॉन नॉट, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एप्सिलॉन नॉट. इसका मतलब आप लोग याद रखिएगा, इसका मतलब है निर्वात अथवा वायु, निर्वात अथवा वायु की विद्युतशीलता, की विद्युतशीलता। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा कि एप्सिलॉन नॉट जो है ये निर्वात अथवा वायु की विद्युतशीलता है। अक्सर पेपर में जो है इसका मात्रक और विमी सूत्र पूछा जाता है, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आपको यहाँ पर इसका मात्रक और विमी सूत्र ज्ञात करना बताऊंगा। तो अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर हम लोग जो है एप्सिलॉन नॉट का मान और इसका मात्रक ज्ञात करेंगे, का मान व मात्रक। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, आपको अभी बताया गया है, यानी कि आप बता सकते हैं चूंकि one upon four pi epsilon naught बराबर होता है नौ गुणे दस की घात नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, ये आपको बताया गया था। इसका मतलब न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर इतना होता है। अगर यहाँ से हम लोग एप्सिलॉन नॉट ज्ञात करें तो ये इधर जाएगा, बाकी इधर वाला ये पूरा इसके बटे में आएगा। तो ध्यान दीजिए एप्सिलॉन नॉट बराबर, यानी कि ये इधर गुणे में जा रहा है और बाकी ये पूरा इधर बटे में आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वन। अब बटे में ध्यान दीजिए ये दिया गया फोर पाई, ये इधर बटे में आ जाएगा, तो नौ गुणे दस की घात नौ ये भी बटे में आ जाएगा, तो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर इतना हुआ, यानी कि एप्सिलॉन नॉट बराबर वन बाई यहाँ पर ध्यान दीजिए फोर पाई का मान हो जाएगा तीन दशमलव एक चार इतना हो जाएगा। इसके बाद नौ गुणे में हो जाएगा दस की घात नौ इतना हुआ। अब ध्यान दीजिए अब ये पलट के ऊपर जाएगा तो इससे आप ऐसा लिख सकते हैं कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर इतना हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए एप्सिलॉन नॉट बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए इन सभी का गुणा करके जब आप भाग करेंगे तो लगभग इसका मान जो आएगा वो आएगा आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह इतना आएगा। आप यहाँ पर इन सभी का गुणा करके भाग करिएगा तो लगभग इतना आ जाएगा, यानी कि आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह। इसके अलावा यहाँ पर ये हो जाएगा कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार से जो है आप मान और मात्रक ज्ञात कर सकते हैं, यानी कि ये तो इसका मान हो गया आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह, ये तो हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट का मान। इसके अलावा ये जो दिया गया है ये यहाँ पर इसका हो जाएगा मात्रक, और इसका मतलब आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पर इसे आप बोलेंगे कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। ये यहाँ पर जो है एप्सिलॉन not का मात्रक हो जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। इसके अलावा जो है आपको इसका विमीय सूत्र भी पता होना चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, एप्सिलॉन not का विमीय सूत्र, विमीय सूत्र, विमीय सूत्र किस प्रकार से ज्ञात करेंगे। अभी आपको जो सूत्र बताया गया था, ध्यान दीजिए, सूत्र आपको बताया गया था एफ बराबर one upon four pi epsilon naught, यहाँ पर होता है क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, ये आपको बताया गया है। तो अगर यहाँ से हम लोग एप्सिलॉन not ज्ञात करें तो ये इधर आएगा और एफ इसकी जगह पर आ जाएगा। ध्यान दीजिए, यहाँ से आप एप्सिलॉन not ज्ञात करते हैं तो एफ इधर आ जाएगा और ये यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन बटे फोर पाई, इतना हो गया। इसके अलावा Q one into Q two बट्टे में ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है आर स्क्वायर और ये वाला एफ भी बट्टे में आ जाएगा तो यहाँ पर इतना हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए एप्सिलॉन not का विमीय सूत्र, विमीय सूत्र, अब इसका विमीय सूत्र लिखने के लिए यहाँ पर जितनी भी राशियां हैं इन सभी के विमीय सूत्र आपको पता होने चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, पहले ये जो दिया गया ये तो एक नियतांक है और नियतांक का विमीय सूत्र नहीं होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर ध्यान दीजिए आवेश दिए गए हैं, तो आवेश का विमीय सूत्र होता है ए टी, इतना होता है, क्यू वन का हो जाएगा। इसी प्रकार से क्यू टू दिया गया है, अगर इसका आप यहाँ पर विमीय सूत्र लिखेंगे तो ये भी कितना हो जाएगा, ए टी, इतना आएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर है बल, बल का विमीय सूत्र होता है एम एल टी की पावर माइनस टू, इतना हो जाएगा। इसके अलावा दूरी, इसका विमीय सूत्र हो जाएगा एल स्क्वायर, इस प्रकार से इतना हुआ। इसका मतलब अब ध्यान दीजिए आप लिख सकते हैं एप्सिलॉन not का विमीय सूत्र। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप, यहाँ पर ध्यान दीजिए ए टी, यहाँ पर भी ए टी, यानी कि इसे आप ऐसा लिख सकते हैं ए स्क्वायर टी स्क्वायर, इतना आ जाएगा। बट्टे में ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा एम, इसके बाद ध्यान दीजिए एल, और ये वाला एल स्क्वायर मिलके हो जाएगा एल क्यूब। इसके अलावा दिया गया टी की पावर माइनस टू, इतना हो गया। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये एम दिया गया इसकी पावर कितनी मानेंगे आप, वन। जब यहाँ पर आप इसे ऊपर ले जाएंगे तो अभी m की पावर प्लस वन है, तो जब ऊपर जाएगा तो m की पावर हो जाएगा माइनस वन, इतना होगा। L जब ऊपर ले जाएंगे तो L की पावर हो जाएगा माइनस थ्री, टी जब ऊपर जाएगा तो माइनस टू है, ऊपर जाने पर प्लस टू हो जाएगा, तो ये टू और ये वाला टू मिलके हो जाएगा टी की पावर फोर, इतना हो गया। इसके अलावा ए स्क्वायर, तो ये यहाँ पर जो है एप्सिलॉन not यानी कि निर्वात की विद्युतशीलता का विमीय सूत्र हो जाएगा, और इस विमीय सूत्र की सहायता से भी इसका मात्रक लिख सकते हैं। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं एम के एस पद्धति, में एप्सिलॉन नॉट का मात्रक। तो अगर एमकेएस पद्धति में आपको इसका मात्रक बताना है तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर पहले जो एम यूज हुआ है ये द्रव्यमान के लिए यूज किया जाता है। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम। तो यहाँ पर हो जाएगा किलोग्राम की पावर माइनस वन। इसके अलावा ध्यान दीजिए एल लंबाई के लिए यूज करते हैं, यानी कि ये हो जाएगा मीटर की पावर माइनस थ्री, इतना हो जाएगा। टी समय के लिए यूज किया जाता है, यानी कि ये हो जाएगा सेकंड की पावर फोर। ये यहाँ पर जो ए ए यूज हुआ है ये धारा का मात्रक होता है एम्पियर, इसके लिए हम लोग लिखते हैं एम्पियर स्क्वायर। तो आप लोग याद रखिएगा कि जो एप्सिलॉन नॉट है इसका जो एमकेएस पद्धति में मात्रक होगा वो किलोग्राम इनवर्स मीटर की पावर माइनस थ्री, सेकंड की पावर फोर और एम्पियर स्क्वायर। तो ये यहाँ पर जो है एमकेएस पद्धति में इसका मात्रक हो जाएगा। तो अब आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पर कुछ मुख्य पॉइंट बताऊंगा जो आपको न्यूमेरिकल के लिए आवश्यक होंगे। सबसे पहला पॉइंट ध्यान दीजिए, जो आपको सूत्र बताया गया है, सूत्र बताया गया है F बराबर one upon four pi epsilon naught K into में होता है क्यू वन क्यू टू बट्टे आर स्क्वायर. इस सूत्र के बारे में आपने जो है कूलाम के नियम में पढ़ा, तो आप लोग याद रखिएगा आपको क्या बताया गया था, अगर ये दोनों आवेश समान प्रकृति के हैं तो इनके बीच जो है प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा, अगर दोनों की प्रकृति विपरीत है तो इनके बीच आकर्षण बल कार्य करेगा। यानी कि आप बता सकते हैं कि वैद्युत बल की प्रकृति, वैद्युत बल की प्रकृति आकर्षणात्मक, आकर्षणात्मक अथवा प्रतिकर्षणात्मक होती है, प्रतिकर्षणात्मक होती है। ये आप लोग याद रखिएगा क्योंकि न्यूमेरिकल में पूछा जाएगा कि एक आवेश जो है वो प्लस है, दूसरा माइनस में है, तो इस पर कैसा बल कार्य कर रहा है। तो याद रखिएगा अगर प्लस माइनस कार्य कर रहा है तो इसका मतलब बल आकर्षण होगा, अगर दोनों समान प्रकृति के हैं यानी कि प्लस प्लस या फिर दोनों माइनस माइनस तो कैसा होगा, प्रतिकर्षण बल होगा। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा दूसरा ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप नोट पॉइंट डाल के इन्हें नोट करिएगा। दूसरा पॉइंट ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो आपको के दिया गया ये होता है माध्यम का परावैद्युतांक, ये आपको बटे में दिया गया है, तो इसका मान अगर बढ़ाएंगे तो इस बल का मान जो है कम होगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। यानी कि आप बता सकते हैं कि माध्यम का परावैद्युतांक, माध्यम का परावैद्युतांक बढ़ने पर वैद्युत बल कम होने लगता है, कम होने लगता है। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रखेंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि मान लीजिए दो आवेश दिए गए हैं, एक है Q1 और दूसरा यहाँ पर है Q2। इन दोनों आवेशों को जो है परस्पर स्पर्श करा दिया जाए, यानी कि दोनों आवेशों को आपस में रगड़ दिया जाए और उसके बाद फिर से जो है वापस उसी दूरी पर रख दिया जाए, तो इन दोनों आवेशों के मान जो होंगे वो हमेशा बराबर हो जाएंगे। ये आप लोग याद रखिएगा। जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए ध्यान दीजिए, एक आवेश जो है आपको दिया गया है Q1 बराबर पाँच कूलाम और दूसरा आवेश जो दिया गया है Q2 बराबर तीन कूलाम, और इन दोनों को आपस में स्पर्श करा दिया जाए, यानी कि रगड़ दिया जाए और उसके बाद वापस रख दिया जाए, तो इन दोनों के मान जो होंगे वो चार कूलाम और चार कूलाम हो जाएंगे। ये आप लोग याद रखिएगा कि यदि दो आवेशों को परस्पर स्पर्श करा के हटा दिया जाए तो यहाँ पर दोनों पर आवेश की मात्रा जो होगी वो समान हो जाएगी। ये आप लोग याद रखिएगा, ये न्यूमेरिकल के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो अगर आप नोट करना चाहें इसे तो लिख सकते हैं कि यदि दोनों आवेशित, आवेशित कणों को आवेशित कणों को परस्पर स्पर्श कराकर स्पर्श कराकर हटा लिया जाए हटा लिया जाए तो उन पर आवेश की मात्रा समान हो जाती है। आवेश की मात्रा समान हो जाती है, अर्थात आप सूत्र प्रयोग कर सकते हैं Q1 बराबर Q2 बराबर Q1 plus Q2 बटे टू। इसके द्वारा जो है आप आवेश ज्ञात करेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपको बताया गया था एक आवेश कितना है पाँच कूलाम, दूसरा कितना है तीन कूलाम, ये माने गए, बाकी कुछ है नहीं। यहाँ पर ये एग्जाम्पल लिया गया कि एक आवेश जो है पाँच कूलाम है, दूसरा तीन कूलाम। तो इसमें मान रखिए तो यहाँ पर पाँच प्लस तीन बटे दो कितना हो जाएगा आठ बटे दो, दो से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा चार कूलाम। यही आपको बताया गया था, यानी कि पहला आवेश और दूसरा आवेश दोनों पर आवेशों की मात्रा समान हो जाएगी, इसका मान भी चार कूलाम आ जाएगा, इसका भी मान चार कूलाम आ जाएगा। तो याद रखिएगा कि यदि दोनों आवेशित कणों को जो है परस्पर स्पर्श करा करके हटा लिया जाए तो यहाँ पर उन पर आवेशों की मात्रा जो होगी वो समान हो जाएगी। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, ये बहुत ही मुख्य पॉइंट है न्यूमेरिकल के लिए, इससे हमेशा जो है न्यूमेरिकल में समस्या होती है। तो ये पॉइंट जो है आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, ये जो है इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर कि अगर जो भी आपको सूत्र बताया गया था, अगर यहाँ पर दोनों आवेशित कणों के बीच का माध्यम कोई धातु है, याद रखिएगा अगर माध्यम जो है कोई धातु है यहाँ पर, तो अगर माध्यम धातु होगी तो धातु के लिए जो परावैद्युतांक होता है वो इनफाइनाइट होता है। ये आप लोग याद रखिएगा कि अगर दोनों आवेशित कणों के बीच का माध्यम क्या है, कोई धातु है, और धातु के लिए परावैद्युतांक क्या होता है, इनफाइनाइट होता है। तो अगर आप यहाँ पर इनफाइनाइट रख देंगे तो बल क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा कि यदि यहाँ पर दोनों आवेशित कणों के बीच का माध्यम जो है कोई धातु है तो धातु के लिए जो परावैद्युतांक होता है वो कितना होता है, इनफाइनाइट होता है। तो इसका मतलब वहाँ पर वैद्युत बल कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो सीधे सीधे आपको याद रखना है कि यदि दोनों आवेशित कणों के बीच का माध्यम कोई धातु है तो वहाँ पर जो वैद्युत बल होगा वो कितना होगा, शून्य होगा। ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा भी आप लोग याद रख सकते हैं यहाँ पर जो आपके पास आवेशित कण हैं, अगर इन दोनों में से जो है किसी एक को या फिर दोनों को जो है भूसंपर्कित कर दिया जाए, भूसंपर्कित का मतलब इसे जो है यहाँ पर पृथ्वी से जोड़ दिया जाए, याद रखिएगा दोनों में से जो है किसी एक आवेश को या फिर दोनों आवेशों को पृथ्वी से जोड़ दिया जाए तो इनके मान शून्य होने के कारण जो वैद्युत बल होगा वो भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा कि दोनों आवेशित कणों को यदि पृथ्वी से संबंधित कर दिया जाए यानी कि उसे भूसंपर्कित कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आवेशों के मान शून्य होने के कारण जो है वैद्युत बल का मान भी शून्य हो जाएगा। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और इस तरह की वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।